Class 7 maths NCERT exercise 1.1 question number 5। इसमें कह रहा है कि Mohan ने डिपॉजिट किए हैं दो हज़ार रुपये अपने bank account में, यानी bank account में दो हज़ार रुपये जमा किए हैं। डिपॉजिट का मतलब जमा करना, एंड विदड्रॉ यानी निकालना, बैंक से निकालना। कितना निकाला उसने? 1642 from it next day, यानी एक दिन उसने क्या किया, दो हज़ार रुपये bank account में अपने जमा किया, अगले दिन उसने 1642 निकाल लिया। कह रहा है अगर विदड्रॉ वाले अमाउंट को, यानी जो पैसा निकाला जा रहा है अकाउंट से, उसको हम एक निगेटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी उसके पहले हम माइनस का साइन लगाएंगे। तो कह रहा है कि आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे उस अमाउंट को जो कि डिपॉजिट किया जा रहा है। तो सीधी सी बात है, जैसे मान लो ये आपका bank account है, कोई बॉक्स टाइप का है, उसके अंदर आपने क्या किया, डिपॉजिट किया, यानी पैसा जमा किया। तो पैसा जमा करोगे तो क्या होगा, अकाउंट में पैसा बढ़ेगा, इंक्रीज होगा। और जब विदड्रॉ करोगे यानी पैसा निकालोगे तो पैसा कम होगा। कह रहा है विदड्रॉ वाले को हमने निगेटिव मान लिया है, तो डिपॉजिट को क्या मानोगे, सीधी सी बात है पॉजिटिव, यानी पैसा डालते जाओगे तो पैसा प्लस होता जाएगा, बढ़ता जाएगा अकाउंट में, निकालोगे तो पैसा कम होता जाएगा। तो यही बात हम कह देंगे कि डिपॉजिट को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक पॉजिटिव इंटीजर से। तो यही आपको लिख देना है, पॉजिटिव इंटीजर। अब मैं इसे हटा देता हूं। आगे हमसे क्या कह रहा है, find the balance in the Mohan's account after the withdrawal, यानी पैसा निकालने के बाद अब उसके अकाउंट में कितना पैसा बचा ये आपको बताना है। जैसे मान लो आपके पास सौ रुपए था, आपने कहीं पर रखा था, किसी डिब्बे के अंदर या गुल्लक के अंदर आपने सौ रुपये रखा था, उसमें से आपने क्या किया, फिफ्टी रुपीज निकाल लिया, पचास निकाल लिया। तो क्या करोगे आप, माइनस कर दोगे, तो कितना बचेगा उस गुल्लक के अंदर जहां पर भी आपने पैसा रखा है, बचेगा फिफ्टी, यानी हंड्रेड पहले से था उसके अंदर, फिफ्टी आपने निकाल लिया। निकालने के लिए आपने क्या किया, जस्ट माइनस कर दिया, तो कितना अमाउंट बचा वो आपका आ जाएगा। तो यह आपको बताना है कितना बैलेंस, कितना अकाउंट में उसके बचा होगा, ये बताना है। तो पहले हम पूरा स्टेटमेंट लिखेंगे। अमाउंट deposited, कितना पैसा जमा किया गया, तो आप कहोगे दो हज़ार। अमाउंट विदड्रॉन, कितना पैसा निकाला गया, तो निकाला गया है देखो वन सिक्स फोर टू, लेकिन हमसे कह रहा है कि हम इसे निगेटिव इंटीजर शो करेंगे, तो हम यहाँ माइनस लगा देंगे। तो हमको बताना है यहाँ पर बैलेंस, बैलेंस कितना होगा। देखो वैसे तो हम माइनस करेंगे, जैसे कि आपको मैंने बताया था कि हंड्रेड में से फिफ्टी माइनस कर देंगे, लेकिन उस केस में देखो दोनों को हमने पॉजिटिव लिया था, यानी हंड्रेड जो हमारा जमा था, डिपॉजिट था, उसको पॉजिटिव लिया था, और फिफ्टी जो निकाला गया, विदड्रॉ किया गया, उसको हमने पॉजिटिव लिया था, इसलिए हमने माइनस कर दिया था। यहाँ पर पहले से ही कह रहा है कि हमको माइनस लगा देना है, जो कि यहाँ हमने लगाया, देखो माइनस वन सिक्स फोर टू। अगर माइनस ना होता तो हम क्या करते, जैसे हमने यहाँ पर निकाला वैसे माइनस कर देते कि two thousand minus one six four two. अब यहाँ पर ये पहले से लगा के दिया हुआ माइनस वन सिक्स फोर टू, तो हम क्या करेंगे, जस्ट ऐड कर देंगे, क्योंकि माइनस करोगे उस केस में क्या होगा, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा और ये ऐड हो जाएगा, लेकिन हमको माइनस करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे टू थाउजेंड, इसे जस्ट ऐड कर देंगे। ऐड करना है तो यहाँ प्लस लगाएंगे, कितना ऐड करना है, माइनस वन सिक्स फोर टू, तो प्लस माइनस माइनस ही होता है, तो two thousand minus one six four two, तो इसको माइनस तो कर लोगे, सिंपल है। कितना आएगा, थ्री फिफ्टी एट, यानी उसके अकाउंट में कितना बचेगा, थ्री फिफ्टी एट रुपीज़। और भी क्वेश्चन के सॉल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.